गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं कि बहुत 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 ही अच्छे होंगे। आपके अपने YouTube channel Neelam Mishra blog में स्वागत है फ्रेंड्स। तो मॉर्निंग के इस टाइम पे पाँच बज रहे हैं और उठ भी चुके हैं, देख सकते हैं। आँख खुलते ही हमने अपने ब्लॉग का स्टार्ट भी कर दिया है, क्योंकि ये फर्स्ट जनवरी के दूसरे दिन के दो जनवरी का ब्लॉग है। तो सुबह सुबह उठते ही और आप लोग इग्नोर करिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि मेरा आदत है बिना स्वेटर पहने मुझे नींद ही नहीं आएगा ठंड में, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा ठंड लगता है और ठंड से एलर्जी भी है थोड़ा मुझे। तो बस मैं अपना स्वेटर डालकर ही सोती हूँ। और यहाँ पर देख सकते हैं बाहर निकले हैं तो बाहर का भी नज़ारा देख सकते हैं, काफ़ी अंधेरा है अभी तो फिर लेकिन चलेंगे बाहर। अब यहाँ से थोड़ा सा बाहर का व्यू भी लेंगे और हाथ मुंह भी धुल लेंगे। इसके बाद से फिर झाड़ू वगैरह का काम करेंगे, जो कि झाड़ू का क्लिप हमने नहीं लिया है क्योंकि वीडियो हो जाता है काफ़ी लेंथी। तो बस आ चुके हैं बाहर, देख सकते हैं बाहर भी काफ़ी अंधेरा सा है, लेकिन जैसे डर बिल्कुल भी नहीं लगता है। जो हमारे यहाँ के कारीगर लोग हैं इसी बाहर वाले सब साइड के रूम में ही रहते हैं अपना फैमिली परिवार लेकर। तो काफ़ी अंधेरा है, देख सकते हैं। और नल के पास आ चुके हैं तो नल पे पहले हाथ मुंह धुल लेते हैं। और इन लोगों की जो लेडीज़ हैं वो लोग भी उठ जाती हैं चार साढ़े चार पाँच तक, ये लोग भी डेली का आदत है, ये लोग भी उठ जाती हैं मॉर्निंग में। तो वहाँ पर हमने फेस धुलने के बाद तुरंत से झाड़ू लगाया बाहर का फ्रेंड्स, और झाड़ू लगाने के बाद से नहा कर पूजा कर लिया। और पूजा करने के बाद बस यही मॉर्निंग का नाश्ता बनाने में लग गए हैं। सुबह सुबह गर्मा गर्म आलू दम या कचालू भी बोल सकते हैं, बिना मसाले वाला सिंपल सा देख सकते हैं। इसमें जीरा मिर्च का पाउडर हमने डाल दिया है भूनकर और पाउडर बनाकर, और इसमें हरा धनिया और नमक वगैरह आलू में कट कर दिए हैं, उबला हुआ आलू है। और उधर हमारा मटर भी फ्राई हो चुका था, तो बस इसमें हल्का सा हम कलर के लिए हल्दी डाल दिए हैं, क्योंकि मसाला इसमें कुछ भी नहीं है, लेकिन बहुत ज़्यादा चटपटा सा बनता है, चाय के साथ खाने में बहुत अच्छा लगता है ठंड में। तो बस उसी लिए हमने कहा बना देते हैं और प्लेट भी लगा देते हैं बच्चों के लिए। तो फ़िलहाल में अभी सृष्टि तो हमारी सोई है और जो सौरभ है गांव के घर है, तो यहाँ सनी के लिए प्लेट लगा दे रहे हैं। और सनी के पापा भी अभी ब्रश व्रश नहीं किए हैं, मॉर्निंग का ही टाइम है। और आज फटाफट से हम मॉर्निंग में नहा लिए फ्रेंड्स, क्योंकि जो काम है हमारा उसको बाद में करेंगे, जैसे कि रोज़ lipai putai मिट्टी वगैरह के काम करते हैं। क्योंकि जब से बहू आई है तब से मेरा जो मॉर्निंग रूटीन है बिल्कुल एकदम ख़राब हो चुका है फ्रेंड्स, और उसके वजह से मेरा तबीयत भी ख़राब होने लगा है।
तो इसी वजह से मैंने कहा अब अपना पहले जैसा रूटीन करते हैं, नहीं तो फिर क्या है कि जैसे बहू किचन में खाना वगैरह का काम संभालती है, खाना पीना बनाती है, तो मैं क्या करती हूँ कि यही सब मिट्टी का काम जो भी है इधर उधर देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा सफाई का काम है और करते करते हमने काफ़ी काम यहाँ का निपटा भी दिया है और थोड़ा बहुत रह गया है तो उसको भी अभी मैं करने में ही लगी हूँ। तो इसके वजह से मेरा तबीयत भी ख़राब होने लगा है और ठंड में ये सब काम बहुत ज़्यादा, इतनी कड़कड़ाती ठंड में मैं ये सब काम में लग जाती हूँ और करते करते मुझे बारह बज जाते हैं, कभी-कभी एक डेढ़ बज जाता है मुझे नहा कर। और फिर इसके बाद जो भी है, क्योंकि कान्हा को मॉर्निंग में जगा देती है, बहुत जगाने का काम कर देती है, लेकिन फिर भी मैं नहाती हूँ तो कान्हा को दूध वगैरह पिला देती हूँ, तो काम तो कर देती है मॉर्निंग में ही। लेकिन मेरा रूटीन ख़राब हो चुका है तो इसलिए मेरा कुछ तबीयत भी ख़राब हो, जुकाम इतने ज़्यादा हो गए हैं और फिर बहुत ज़्यादा दिक्कत भी हो रहा है बोलने में, वॉइस ओवर करने में, जब जुकाम हो जाते हैं तो प्रॉब्लम भी होता है। तो क्या करें फ्रेंड्स, हमने कहा कि अब पहले जैसा अपना रूटीन बनाते हैं। पहले क्या होता था कि मॉर्निंग में उठते ही झाड़ू का काम कर लेते थे, पानी वगैरह जो भरने का काम था उसको निपटाने के बाद तुरंत से नहा लेते थे और फिर तुरंत नाश्ता, नाश्ते के बाद मैं अपना लग जाती थी खाना पीना बनाने में। लेकिन अब जब से बहू आ गई है तब से बाहर का ही काम मुझे ज़्यादा दिखता है और जो फैला पड़ा है उसको मैं सोचती हूँ कि निपटा लूँ तभी मैं नहाऊँगी तो सही रहेगा। फिर क्योंकि नहाने के बाद ये धूल मिट्टी के काम करने का मन भी नहीं करता है। तो देख सकते हैं आज मॉर्निंग में नहा लिए हैं, लेकिन जो काम है उसको तो कैसे भी करके थोड़े-थोड़े करेंगे तभी हमारा काम भी फिनिश होगा। तो काम अपना करने में लग गए हैं नहाने के बाद। तो ऐसे भी क्या होता है, बिना नहाए ये सब काम निपटा कर अच्छे से नहा लेते हैं। नहाने के बाद अपना खाना पीना खाने के बाद फिर लग जाते हैं अपने वीडियो एडिटिंग के काम में। लेकिन आज हमने कहा पहले जैसा अब रूटीन बनाएंगे अपना, चाहे हमारा थोड़ा बहुत कम ही काम होगा तो चलेगा। तो यहाँ अभी जो हम अलमारी बनाए हुए हैं वहाँ लगाना है हमें मिट्टी। जैसे थो उस साइड का दीवार थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा है, एक साइड का हमने मिट्टी लगा दिया है तो अच्छा लग रहा है, तो वो अलमारी बीच में है तो ठीक लग रहा है, लेकिन साइड साइड का जो दीवार है वो अच्छा नहीं लग रहा है। तो हमने कहा ठंड तो काफ़ी ज़्यादा है, तबीयत भी ठीक नहीं है इस समय, लेकिन थोड़ा थोड़ा मेहनत करके एक ही दिन में पूरा कंप्लीट नहीं करेंगे, थोड़े थोड़े करके अगर करेंगे तो उस साइड का दीवार भी हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो अभी के लिए हम चल रहे हैं तालाब के पास। तो इस साइड घर के बाजू में ही तालाब है, लेकिन इस साइड के तालाब में पानी काफ़ी ज़्यादा है और जिधर हम जा रहे हैं उधर पानी वहाँ का सूख गया है तालाब के पास। और वहाँ की मिट्टी तो काफ़ी अच्छी नहीं है, कलर उसका थोड़ा ठीक नहीं है, ब्लैक ब्लैक मिट्टी है, लेकिन फिर मिट्टी तो मिट्टी और काफ़ी chikni mitti है, मिट्टी लगाने में कोई और, लेकिन कलर ही उसका थोड़ा नहीं ठीक है। तो फिर हमने कहा कोई बात नहीं है, थोड़ा सा वहाँ से ही मिट्टी उठाते हैं इस टाइम पे, क्योंकि यहाँ का देख सकते हैं काफ़ी सूख गया है, आने लायक मिट्टी उठाने लायक यहाँ का जगह हो गया है।
और तालाब में मुझे कहीं भी तो जगह मिल गया मिट्टी लेने लायक, नहीं तो फिर क्या होता था कि मिट्टी निकालते थे, मिट्टी निकालने के बाद भिगाते थे, भीग जाता था तो उसमें भूसा वगैरह थोड़े बहुत जो मिलाना था मिलाकर तभी मेरा मिट्टी का काम होता था। और यहाँ देख सकते हैं आराम से बैठकर, और यहीं पर मैं आई थी उस दिन देखने के लिए, तो यहाँ से ही थोड़ा सा मिट्टी मैं निकाली थी। तो यहीं से आज एक बाल्टी भर के मिट्टी निकाल लेते हैं और लगाएंगे वही अलमारी के पास मिट्टी। और काफ़ी अच्छी मिट्टी है, बस कलर ही इसका देखने में अच्छा नहीं लग रहा है तो, लेकिन ये जो लगाने में और बिल्कुल इसमें कंकड़ उंकड़ नहीं होता है। तालाब की मिट्टी में काफ़ी एकदम चिकनी मिट्टी होती है, बहुत ही मुलायम। और इस ये मिट्टी से जो भी है lipai putai कोई भी काम करते हैं तो काफ़ी अच्छा भी लगता है, बहुत कमाल की मिट्टी है। लेकिन इस जगह का जो मिट्टी उठा रहे हैं यहाँ का कलर मिट्टी का सही नहीं आ रहा है, क्योंकि तालाब काफ़ी बड़ा है, कहीं कहीं का मिट्टी जैसे एकदम सफ़ेद होता है, कहीं का ब्लैक है होता है, कहीं का पीला होता है। तो देख सकते हैं इसका, इस मिट्टी का कलर बस ऐसा ही है कुछ, लेकिन अभी देखने में ऐसा लग रहा है, जब सूख जाएगा तो वाइट वाइट दिखने लगेगा। तो अभी तो जब इसका अभी गीला है तो फिर कलर ऐसे ही ब्लैक ही दिखेगा जब तक सूखेगा नहीं। तो अब चलते हैं यहाँ से फ्रेंड्स और लग जाते हैं अपने मिट्टी के काम में, lipai putai में। तो फिर देख सकते हैं बाल्टी काफ़ी वज़न हो गया है मिट्टी से फ्रेंड्स, और बहुत ही मैं हंस रही थी सृष्टि से बोलकर, और मुझे जैसे थोड़ा दूर लेकर आना पड़ रहा था तो थोड़े थोड़े दूर पे मैं बाल्टी रखते जा रही थी, क्योंकि बाल्टी मिट्टी से एकदम भर गया था और वज़न भी काफ़ी हो गया था। तो ज़िंदगी में पहली बार मैं इतने दूर से मिट्टी लेकर आ रही हूँ, क्योंकि बहुत ज़रूरत भी मुझे लग रहा था मिट्टी का, और नहीं लाती तो फिर उसमें से भी निकालना पड़ता। तो उसमें से काफ़ी मिट्टी निकाल चुके हैं फ्रेंड्स, जो जहाँ से हम घर के अंदर से निकाल रहे थे। तो अब उसमें से अगर मिट्टी निकालेंगे तो उस जगह का भी थोड़ा नुकसान होगा, तो इसीलिए हमने नहीं निकाला। तो इसीलिए मैं मिट्टी के चक्कर में पड़ी थी कि जो हमारा तालाब है कहीं भी सूख जाए तो वहाँ से मिट्टी मैं निकालती रहूँ। तो देख सकते हैं ये डॉग मेरी यहाँ बैठी हुई है, और अब यहाँ सृष्टि भी बैठी है, अपने पापा के साथ गई थी, और मैं भी थोड़ा सा बैठूंगी क्योंकि थोड़ा सा सांस लेने के बाद थकान फील होने लगा इतना काम करने में। तो क्योंकि पीछे का मिट्टी हमने हटाया और पीछे से मिट्टी हटाने के बाद फिर वहाँ गए तालाब के पास, पास मिट्टी वहाँ से लेकर आ रहे हैं। अब चल रहे हैं फ्रेंड्स, बैठेंगे तो फिर पूरा शाम हो जाएगा पर हमारा थकान दूर ही नहीं होगा। तो हमने कहा बस थोड़ा सा बैठ लिए हैं, दस पाँच मिनट उतना ही बहुत है, और आलस बिल्कुल नहीं करेंगे, काम अपना कर लेते हैं फटाफट से।
पूरा दिन तो ठीक है फ्रेंड्स, लेकिन शाम होते होते इतना ज़्यादा इस समय मेरा कुछ अंदर से फीवर जैसा महसूस हो रहा है, तो तबीयत ठीक नहीं चल रहा है, लेकिन जो काम है उसको करना पड़ेगा। और बहुत ज़रूरी भी नहीं है कि इसको मैं करूं ही तभी, लेकिन मुझे अच्छा नहीं लग रहा है वो जगह, तो मैंने कहा कर देते हैं थोड़ा थोड़ा करके। और सानी के पापा हैं जो अगर शाम हो गया थोड़ी सी भी मैं कुछ बोल दूँगी कि तबीयत नहीं ठीक है, कुछ ये मुझे दिक्कत है वो, तो तुरंत ही मिट्टी के ऊपर ही जाते हैं कि चलो मिट्टी भिगाओ, मिट्टी का काम करते रहो इस ठंड में। तो बस इसीलिए मैं कुछ बोलती नहीं हूँ किसी से, और जो भी है मेरा काम चलता ही रहता है ये सब। और अभी थोड़ा सा अपना टाइम चेंज कर देंगे तो ये सब भी ठीक हो जाएगा, जिससे थोड़ा सा थकान भी फील हो रहा है, क्योंकि रोज़ डेली का खाने पीने का भी टाइम मेरा चेंज हो गया है ना काम के वजह से, तो फिर इसीलिए। और वैसे क्या होता था कि फिर मैं अपना मॉर्निंग में नाश्ता बनता था तो नहा कर ही मेरा किचन में, क्योंकि हमारे यहाँ किचन में बिना नहाए नहीं जाते हैं कोई भी, चाहे मैं ही खुद ना क्यों ना बनाऊँ और अब खुद को ही ना खाना हो, लेकिन बिना नहाए ना तो बनाएंगे, किचन में जाएंगे खाना ना तो बनेगा और ना खाएंगे ही, तो फैमिली में कोई भी। तो बस अब इसीलिए मैं अपना नहाकर ही किचन का जो काम करती थी और जो नाश्ता वगैरह बन जाता था थोड़ा बहुत मैं भी कर लेती थी। इसके बाद से फिर दोपहर का लंच वही होता था। लेकिन अभी फ़िलहाल में जब से बहू आई है तब से बाहर के काम के चक्कर में मुझे बिल्कुल टाइम से बेटाइम कर दे रही हूँ। दस बज जा रहा है, कभी ग्यारह कभी बारह, नहाने का कोई टाइम फिक्स नहीं है। तो फिर इसीलिए मुझे थोड़ा सा जैसे जुकाम भी हो गया है और जुकाम के वजह से थोड़ा बहुत फीवर भी होने लगता है शाम को, तो फिर थोड़ा तकलीफ़ होता है। अगर तबीयत नहीं सही होता है तो फिर थकान भी फील होता है। तो देख सकते हैं हमारी तालाब की प्यारी सी चिकनी सी मिट्टी बहुत ही अच्छी है। इसमें बिल्कुल भी हमने पानी वगैरह मिक्स नहीं किया है। अच्छे से इसको हमने हाथ से बस इसमें थोड़ा सा भूसा डाल के इसको मसल दिया है और इसके बाद से फिर यहीं दीवार पे ऊपर तक हम लगाते जाएंगे। लेकिन फ़िलहाल में आज थोड़ा सा ही लगाएंगे, जितना मिट्टी लेकर आए हैं बस उतने मिट्टी का यूज करेंगे जितना हम मिलाए हुए हैं भूसा। तो क्योंकि थोड़ा थोड़ा लगाएंगे तो सही रहेगा और कोई वो नहीं है बहुत ज़्यादा जैसे थकान सा फील हो रहा है फ्रेंड्स, और तबीयत नहीं ठीक होता है तो फिर कोई काम में मन नहीं लगता है। लेकिन ये देखने में बहुत ज़्यादा मुझे बुरा लग रहा था सामने। और सामने यहाँ हम बना दिए हैं अलमारी, और अलमारी के बाजू में ही यहाँ पर उबड़ खाबड़ से जो दीवार है देखने में अच्छा नहीं लग रहा था। तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा फ्रेंड्स, और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगेगा तो एक लाइक देकर फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर भी कीजिएगा, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड्स, और घंटी को दबाकर बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको ही मिले। तो देख सकते हैं, और इसी साइड से पहले शुरू करते हैं क्योंकि उस साइड का तो कोई थोड़ा सा जो हमारा ये अलमारी बना हुआ है, अलमारी से हटके है, थोड़ा उतना वो, वो भी नहीं लग रहा है, ख़राब भी नहीं, लेकिन इस साइड का दीवार जो है काफ़ी ख़राब सा दिख रहा था मुझे। और सामने के इसके बाजू का जो ये दरवाजे के इस साइड का जो दीवार है, हमने कंप्लीट उसका मिट्टी से पूरा छपाई कर दिया है, तो काफ़ी अच्छा भी लग रहा है। और बीच में यहाँ देख सकते हैं इस मिट्टी के कलर से और ये जो अलमारी में मिट्टी लगा हुआ है इस मिट्टी से काफ़ी अंतर भी हो गया है, क्योंकि ये मिट्टी थोड़ा ब्लैक है और ये मिट्टी है सफ़ेद वाली मिट्टी है, काफ़ी अच्छी है ये मिट्टी जो अलमारी में लगाए हुए हैं। तो अभी तो फ़िलहाल में इसी मिट्टी से हम काम चलाएंगे। तालाब में जो भी आ, मुझे ज़रूरत पड़ेगा मिट्टी लाने का तो उस इस समय वहीं पर सूखा हुआ है तो वहीं से हम मिट्टी उठाएंगे। और मिट्टी तो मिट्टी ही है, सूखने के बाद सब सही हो जाएगा। और फिर थोड़ा जैसे अगर तालाब सूख जाएगा तो फिर एक ही कलर के मिट्टी में यहाँ का पूरा दीवार जितना हम कंप्लीट करेंगे उतना पूरा उसी कलर से मिट्टी से पुताई कर देंगे, तो फिर उस कलर में आ भी जाएगा। तो अभी अभी यहाँ देख सकते हैं हम अपना पुताई कंप्लीट कर लेते हैं। पहले छपाई कर लेंगे, इसके बाद से फिर हाथ में थोड़ा थोड़ा पानी लगाकर इसको अच्छे से फिनिशिंग दे देंगे। और वैसे कुछ भी इसमें फिनिशिंग देने का ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल जैसे एकदम सीमेंट जैसा ये मिट्टी है, बहुत चिकनी है और काफ़ी अच्छी ये मिट्टी है। तो तालाब की मिट्टी ऐसी ही होती है और बिल्कुल उसमें कंकड़ वगैरह भी नहीं होते हैं। तो जब तालाब सूखता है तो काफ़ी लोग जिनको जितना ज़रूरत होता है मिट्टी का तो पहले से इकट्ठा करके रख लेते हैं। जैसे जो पुताई का काम करना होता या कुछ भी करना होता है तो फिर उसके लिए अपने चूल्हे के पुताई के लिए तो निकाल कर अपना अपने ज़रूरत भर मिट्टी गांव के लोग रख लेते हैं सभी को जिन जिनको जिनको ज़रूरत हो। तो फिर देख सकते हैं हमारा बस इतना ही लगाएंगे फ्रेंड्स, क्योंकि आवाज़ से पता चल रहा होगा आप लोगों को तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं है। तो फ्रेंड्स वीडियो को ज़्यादा लेंथी ना करते हुए यहीं पे करते हैं वीडियो का एंड। मिलते हैं फिर किसी अच्छे से प्यारे से ब्लॉग के साथ कल। तब तक के लिए बाय बाय। वीडियो देखने के लिए thank you.